नमस्ति विद्याकी राइगायनु दुरां आच विशय हिंदी पाक्सा खाणाट खचाल। आमा भाड़ोको आप्रे चित्र आए चित्र बाढ़ छे। चित्र ना आधारे कमारे अग्या आप्रेनुची रसोई गर्मू चित्र। रसोई गर्मा चित्र मा झेजिэт रसोई नों सम्ही शले कि रसोई गर्मा तो सु है पेडा तो बास हıyorsun। और रसोई बनावा नी वस्तो जमकि birजी होई ता चित बमसार होई बरबन ટો આ બલી વસ્ટો દરેક ઘડની રસોઈ ઘરમાં હાએ કરોબાં તો હીયાં આજ એગરણી છીત્રા આપીલી છે ઓકે! आईगगर का है, सित्र में माता रोसोई बना रही है, गहस ने एक चुले पर दुघर है, देखो यहाँ जो गहस है उसके दो जुले नсятक, रोड़े है माता रोटी बेल रही है यहां माता आपको रोटी बेल की हुई दिखाई दे रही है पास में पानी का मटका है क्या है मटका कड़ाई में यह आटा पड़ा हुआ है जिसमें से थोड़ा थोड़ा आटा ले कर माता रोटी या बेल रही है ठाली के पास में सेकी हुई रोटिया पड़ी हुई है नस्दिक में बैठा हुआ लण का खाना खा रहा है दादी मां हाथ में किताब लेकर कुछ पड़ रही है देखे, बच्चे के बीज़े दादे मां बैटे हुई है और वो किताब लेकर पड़ रही है तोकरी में एक और सब्जी पड़ी हुई है यहाँ पर तोकरिया है उसमें सब्जिया और पल पड़े हुए है दूसरे खाने के डिपे है यहाँ पर जो खाना है उसमें क्या है डिपे डिपे मतलब डबा दूसरी अल्मारी के डिपो में मतला कि यहां जो अल्मारी है उसके दिपों में क्या है तो आचार, तेल, डाल और मिर्च मसाले है इन सारी चीजों की रसे बनाने में ज़रू पड़ती है खाली, अल्मारी में दूसरा क्या है खाली, कप और गिलास, दूसके बार क्या है केतली, खाली है, कप और गिलास है और दूसरा केतली आदी भी दिखाई दे रहे हैं रसोई गर में एक खिड़की है और खिड़की में से बादल दिखाई दे रहे हैं क्या दिखाई दे रहे हैं? बादल ठीके बच्चों, तो ये बस खना खजाना मतलब की रसोई गर का जित्र है और हमने अभी ये रसोई गर का मौनन किया कि रसोई गर में कौन-कौन सी चीज़े दिख लगी हैं आपको ये प्रशना पूछा जा सकता है कि रसोई गर में कौन-कौन से बादल हैं तो बच्चों, आपको ये लिखना है, रसोईगर में दिवे, बिलास, थेखनी, ठालिया, ये सारी क्या है, ठालिया, कब, मटका, उसके बाद भूकर, दालिया, उसके बाद भूकर है, तो ये जो है बड़ा सा दिवा, उसे डालिया बोलते हैं, जाल, चमर, और बिलास, आजी ठाली चीते, डिखाई दे रखी है, ठीके, तो आप ये आंसर लिख सकते हैं, अब आपको हिंदी में पाठ छे खाना खजाने का स्वाध्याय में कल समझाओंगी, जब हमारा अगला हिंदी का प्रेड होका तब, उसके बाद आपको वे प्रश्नों के उत्तर आपकी नोटबुक में लिखने होंगी,